हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभीका आपके अपनी यूटूब चैनल देश्टडी स्टैक में तो जैसे कि आप सब जानते हैं कि आज हम आपको ऐसे सवाल करना सिखाएंगे जिन में भिन का गुणा भाग जोड घटाना सब कुछ होता है तो इन सवालों को हम सिंप्लिफिक सबसे पहले हमें भाग का चिन सॉल्व करना है उसके बाद हमें गुणा का चिन सॉल्व करना है उसके बाद हमें जोड का चिन सॉल्व करना है और उसके बाद हमें घटाने वाला चिन सॉल्व करना है तो चलिए अब हम इसी आधार पर अपना यह प्रस्व करेंगे तो पहल इधर आप धक लीजिए और यह भी धक लीजिए तो आपको केवल यह पता चल जाएगा यह भाग का है तो इसको पहले का चिन लगाएंगे तीन बटे छह को तो वैसा ही लिख देंगे गुडा चार बटे आठ और जब भी भाग किया जाता है जो इसको पता होता है कि जो भाग का चिन होता है तो यह वह बहिए है कर दीजिए स्कारम हो जाता है दो हो 2 बटे 6 यह देखिए अब हमारा भाग का चिन सॉल्व हो गया इसके बाद आप वैसा ही यह नोट कर दीजे प्लस का 3 बटा 12 माइनस 9 बटे 12 तो देखिए इसके बाद हमारा क्या रूल था कि गुणे वाला चिन सॉल्व करना था तो देखिए अब गुणे वाला चिन हम सॉल् वाला चिन तो पहले हम इतना सॉल्व करेंगी और पहले पोड़कोऊ यह दो रहे हमने सॉल्व करते हैं दो आप लिजिए प हैं सॉल्व करते इन हें सॉल्व करते pan एभराव हम उनाहरा चिन सॉन्व करथा तो ओर फैसा सॉनी का पर अऌटा यह उन्पृ साइफ हैं यह सघ लाउन चैनल करेंगे तो देखिए दो एकम दो चला जाएगा यह चैंट यह चार एक है तो तो यह दो बार क्या होता है चार दूना किलता नहीं गट सकता है अब इसमें और कुछ नहीं कट सकता एक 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 तीनों में एक एक आ गया तो अब क्या करेंगे इसका गुणा कर देंगे क्योंकि मैंने बताया कि उपर उपर गुणा होता है और नीचे नीचे गुणा और उपर नीचे ऐसे कटता है तो क्या आ जाएगा हमारा ये एक बटे और 6 दूनी 12 क्योंकि नीचे गुणा होता है, च्छा दूनी 12 तो 1 बटे 12 यह हमारा आ गया, इसके बाद हमें वैसा ही लिख देना है, तो प्लस का 3 बटे 12 इसके बाद माइनस का 9 बटे 12, यह हमारा आ चुका है, तो इसके बाद हमारा क्या रूल था? कि हमें प्लस वाले सवाल को प्लस वाले चिन को solve करना था तो दीखें ये माइनस का है तो इसको आप ढख लीजे तो क्या बचा ये प्लस का बचा तो पहले आप इसी को solve कीजे तो दीखें जब हर समान होता है जब भी हर समान होता है तो क्या करते हैं कि अंसों को जोड़ देते हैं और अगर हर समान नहीं होता है तो मैं पिछले वीडियो में आपको ये भिन्द का जोड़ सिखा चुका हूँ तो उसमें मैंने क्या बताया था कि अगर हर समान नहीं होते हैं लाग सा लेकर हर कुछ समान किया जाता है लेकिन यहां पर हर समान है तो क्या करेंगे अंसका आपस में जोड़ कर देंगे तो बारह वैसा ही लिखा रहने देंगे और एक प्लस तीन कर देंगे और एक प्लस तीन और इसके बाद यह माइनस वाला वैसा ही लिख देंगे माइन सवाल को सॉल्व करना है तो अब यह जो है वह हमारा केवल माइनस ही बचा है तो अब हम माइनस वाले सवाल को असानी से सॉल्व कर सकते हैं तो यहां देखिए मैंने पिछले वीडियो में जब भिन का जोड़ और घटाना बताया था तो उसमें मैंने क्या बताया था कि अगर दोनों भिन के हर समान है तो क्या होता है अंसों का आपस में जोड़ या घटाना हो जाता है और अगर इसमें हर समान नहीं है तो लासा लेकर हर समान किया जाता है लेकिन यहां पर बिल्कुल सिंपल जाएगा क्या होगा यहां पर कुछ नहीं है मतलब क्या होता है यह प्लस का चार है यह माइनस का नौ है तो प्लस और माइनस क्या होता है माइनस होता है तो नौ मैसे जब चार घटाएंगे तो क्या जाएगा पांच बटे बारा लेकिन यहां पर यह जो पांच आया है यह प् कि कि वाली संख्या बढ़ी है या प्लस की बाए गिनिस की सामने नौ है फ्लस के सामने 4 तॉ ठोक्त तो यह सब दो कि यहां पर चंध किस का चाहिए गा मेस का तो यह अंसर क्या हो जाएगा अप्सकरण। यह आपको यह सवाल करना इस वीडियो में बताया है वह आपको जरूर समझ में आया होगा तो अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो महतपूर लगा हो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और चैनल पर नहीं है तो ऐसी मदद की वीडियो पाने के लिए चैनल को ना ना भूलें इसलिके साल मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद